Hi my dear viewers, welcome back to my channel. आज के वीडियो में हम सीखेंगे subtraction of simple like fractions. तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने भी यहाँ पर एक एग्जांपल लिखा है three by five minus two by five. यहाँ पर जो दो Fractions लिखे गए हैं उनके denominators सेम हैं। तो अगर denominators सेम हों तो हमें सिर्फ न्यूमरेटर्स को Subtract करना होता है और डिनोमिनेटर में एज इट इज़ डिनोमिनेटर लिखेंगे फाइव, सिर्फ न्यूमरेटर Subtract करेंगे। थ्री माइनस टू जो होगा वन, न्यूमरेटर में वन आएगा और डिनोमिनेटर में फाइव, तो इसका आंसर होगा या वन बाई फाइव। तो इस तरह एडिशन और subtraction में अगर डिनोमिनेटर सेम हैं तो सिर्फ न्यूमरेटर्स को हम ऐड और Subtract करते हैं, डिनोमिनेटर में सेम डिनोमिनेटर लिखेंगे। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, six by nine minus three by nine. Again यहाँ पर भी डिनोमिनेटर सेम है नाइन, तो डिनोमिनेटर में नाइन लिख देंगे, सिर्फ न्यूमरेटर्स को Subtract करेंगे। Six minus three that equals three by nine, six minus three होगा थ्री, थ्री बाई नाइन आ गया इसका आंसर। अभी इसको आप फर्दर कैंसिल कर सकते हैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को थ्री के टेबल में, थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री थ्री ज़ा नाइन। इस तरह से इसका फाइनल आंसर होगा वन बाई थ्री। अगर आप इसको सिंपलेस्ट आंसर चाहिए तो आप कैंसिल करके फाइनल आंसर लिख सकते हैं, या फिर थ्री बाई नाइन भी इसका आंसर होगा। अभी नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं, five by seven minus three by seven minus one by seven. यहाँ पर थ्री Fractions दिए गए हैं, तो पहले हम फर्स्ट टू Fractions को Subtract करेंगे, जो आंसर मिलेगा उसमें से थर्ड fraction को Subtract करेंगे। ओके, तो पहले सेवन डिनोमिनेटर में एज इट इज़ लिख लेंगे, न्यूमरेटर में five minus three minus one, तो पहले फर्स्ट टू नंबर्स को Subtract करेंगे, फाइव माइनस थ्री होगा टू माइनस वन बाई सेवन। अभी थर्ड नंबर Subtract करेंगे, टू माइनस वन is one, तो इसका आंसर हो गया वन बाई सेवन। तो इस तरीके से अगर Simple Like Fractions हैं, like Fractions यानी अगर डिनोमिनेटर सेम हैं तो हमें सिर्फ न्यूमरेटर्स को Subtract करना होगा और डिनोमिनेटर को एज इट इज़ लिखेंगे। चलिए अब हम कुछ एग्जाम्पल्स सॉल्व करते हैं subtraction के। तो five by six minus four by six, इसका आंसर हो गया वन बाई सिक्स। यहाँ पर फाइव होगा डिनोमिनेटर में और फोर माइनस टू इज़ टू, इसका आंसर हो गया टू बाई फाइव। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है six by seven minus one by seven, ये हो गया five by seven. Next question का आंसर है डिनोमिनेटर में नाइन और numerator five minus two is three, three by nine.
अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में थ्री Fractions हैं, तीनों को हम Subtract करेंगे। डिनोमिनेटर में लिखेंगे एट और न्यूमरेटर में six minus two minus one होगा three, six minus two is four, four minus one is three, तो इसका आंसर हो गया थ्री बाई एट। तो इसी तरीके से नेक्स्ट Fractions को भी Subtract कर लेंगे। डिनोमिनेटर में होगा सेवन, न्यूमरेटर में six minus four is two, two minus one is one, तो इसका आंसर होगा one by seven. Next fraction का डिनोमिनेटर होगा सिक्स और न्यूमरेटर होगा five minus one minus two, numerator में आ गया टू बाई सिक्स हो गया इसका आंसर। नेक्स्ट Fraction का डिनोमिनेटर है नाइन और न्यूमरेटर में टू बाई नाइन होगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर में डिनोमिनेटर होगा फाइव और न्यूमरेटर होगा टू, तो इसका आंसर है टू बाई फाइव। और नेक्स्ट आंसर है six minus two minus two that is two by seven हो गया इसका आंसर। तो इस तरह से like Fractions या Simple Like Fractions को हम Subtract कर सकते हैं। सिर्फ न्यूमरेटर्स को Subtract करेंगे और डिनोमिनेटर को एज इट इज़ लिखेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट हो रिलेटेड टू द टॉपिक, आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you for watching.